हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो आपने घर जा रही हूं पूरे छह महिने के बाद में तो आज मैं शाम की ट्रेंड से जांगी घर लेकिन अभी मैं जा रही हूं ओफिस तो आज का जो व्लोग है यह वाला जो व्लोग है काफी मज़ेतार होने रहा बहुत इंट्रेस्टिंग होन जाओंगी कि आपिसे लिए कि नाम राम हाँ सांफू उदर से निकल जाओंगी हाँ यह बेर बस दो दिन के लिए ही तो जाओंगी वाकी तो कप्रे उप्रे सब महां होते ही यह घर पे तुम्हें जा रही हो तुन्ना तरी ओफिस और ओफिस से जाने के बाद शाम को ही मैं जाओंगी रेलवे स्टेशन पे यहां से मेरे ट्रैन है उसकी पुकिंग मैंने पहले ही करवाली थी हालाईंगी 15 मेंटिंग थी तो मुझे लगता है तो हो गया होगा और यह है रास्ते ओ क्योंकि घर जाके हम देखेंगे मम में पापा था भाई को तुम अने बता दिया है क्योंकि लेने वही आएगा दूसको पताना जरूरी होता है और शाम को कि मेरे ट्रेन शे बजे कि यहां से रवाना होगी तो मैं घर पे पहुंचूंगी साड़े ग्यारा बारा बजे रात हुआ है अभी नया बन रहा है थोड़ा सा काम उसका बाकी है उसके बाद पूरा हो जाएगा फिर अच्छा सा प्रोग्राम भी करेंगे तो घर भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसा बना है उंपर का फ्लोर यह पूहे वाला यहां से हम कभी कभी पूहे लेते हैं गाइज यह में पहुंच चुगी हो फी तर्श बेढ़ा तोफी सेग्ड फ्लोर पे हमारा तक्तर होता है और यह गाड़िया लेगी हुए पार्क पे मैं अंधर होता है देख लो देखे यह आपको लाइव है तो आज हो ना क्या तुम मेकप सोड़ी कर रही हो यह लड़की है प्राची और यह बोल दिया कि मेरा एक पास्पोर्ट साइज फोटो क्लिक कर दो वैसे किना अच्छा ना कोइंचिडेंटली आज केमरा लेगी आई हूँ है यह तो यहां पर यहां पर मेंग सुन में मीटिंग्स हो की है इट सथी थाइंब दिस इस माय वाइब प्रसेस मेरा आर्टीकल बनकर तयार है और इसको मैं पब्लिश कर रही हूं यह पब्लिश हो गई है लिंक कॉपी इसको हम ग्रुप पे भेज देंगे है गाइस तो मैं पहुंच चुकी हूँ दुर्गापुरा रेले स्टेशन जहां मेरी ट्रेन आएगी और यहां पीछे मैंने अपनी गाड़ी पार्क लगा दी है तो तीन से चार दिन के बाद मैं घर से आऊंगी और यहीं से मैं अपनी टॉलना उठाऊंगी और डिरेक्ट मैं मतलब अभी बजे हैं पांच बीस हो चुके हैं तो बीस-पचेस मिनट ही है मेरे पास वहां पर और ओफिस के ज्यादा क्लिप्स में नहीं ले पाई क्योंकि ओफिस में तो काम करना होता है न तो चोटे-मोटे जो एक-दो क्लिप्स लिए हैं वो आपने देख लिए हैं और अब मैं ट्रेन में बेठूंगी इसके बाद में घर जाओंगी घरवालों को सर्ट्राइज दूंगी तो वो सारा मुमेंट में केप्चर करने वाली हूं कि क्या कुछ रहने वाला है मम्मी पापय के एकस्प्रेशन और यह एसकेलेटर है लेकिल चल नहीं रहे हैं तो इ दोस्तों जैसे कि मैंने कहा था कि 15 मेरी वेटिंग थी और कंफर्म हो गई है सीट में 35 नमबर मुझे सीट मिली तो वाइस यह है प्लेटफॉर्म पर मेरी ट्रेन का इंपजार कर रही है यह लोग भी उसी ट्रेन में जाएंगे और सामने एको ट्रेन खड़ी है यह ट्रेन जाएगी वही पर मेरी शाहर नेकिन में इसमें जोओंगी कि यह लोकल ट्रेन है और बहुत लेट पहुंचाती है और यह जो दूसरी पट्रे खाली दिख रही है यही से आएगी मेरी ट्रेन अभी एस्ट्री मेरा कोच है जहां में खड़ी हूं अभी यहां पे तो ट्रेन में मुझे एफर सीट और मैं इस से पहले पहा बैठी थी, सब लोगहने अपने बर्ट लगा ली ने तो देने प्रेन, सब लोग किस नवचा कीदिए करेंगे, किस लुक्षोरेंगे, किस पॉन चला रहेंगे और मैं अब बोर होगें बोर में लगी नवचने वाले हैं, जाले पावेग करेंगे मैं बेट कर रही हैं, जिलकर ग्यारा बजे और मैं अमचूर होगे अभी बजे हूँ यह अफनो बजने वाले हैं, और कोटा आने वाला है बोर तीन मैं फ्टेक्शन जिसे सवाई मादिकूर बरवाड़ा में कर चकाने अब कोटा आएगा फिर बारा हैगा और फिर आएगा मेरा शेल तो यह है प्लैफोर नॉमबर टू और यह मतलब यूजवली जो है प्लैफोर नॉमबर एक पर गुटती है ट्रेंड लेकिन आज दोह पर रुकी है इस चब्रा रेल्डेस चेशन और मैं अपने हॉमदाउन का हौँ चुकी हूँ भाई दूसरे प्लैफोर्म पर वेट कर रहा है तो रात के साड़े बारा बज़ने हैं और यह ट्रें एक घंटा लेट हो चुकी है एक घंटा लेट में पहुंची है और अब बहुत तेज नीद आ रही है बस मैं जल्दी से घर पहुंच जाओं हलो राम भाई उतर के आ रहा हुँ भाई हाँ भाई आ रहा हुँ भाई आ रहा हुँ भाई आ रहा है और वह खड़ा है वहां पर लेखिए यहां पार्दी है और यह रेलेशिशल है ये भाई आ गया मेरा बाई भी आ गया चलो मैं बहुंच गई हुँ घर इस इस माई हूम स्वीच हूम ये देखिये नया वाला पोर्शन ये उपर बना है आपर से अच्छे से मॉनिंग में दिखाऊंगी कैसा है ये है बहार का व्यू इस चाबी से लोग खुला जाएगा प्रोड़ 5 6 7 8 9 10 10 लोक्स लोक्स कितान लुदी इंज ये वाई की बाई इंजे बाई की गाड़ी है इंजे बाई की घंतान दरी अपस्तरी में इढ़ाइ डाई लगा द़ी डोक लग लग ग़िया है और विपर भीव और नहीं हमें देख हुआँ जा लीग है यह चानल गेत मीमी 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 मने बबबबा खाँ जा मने अबबबब और पाँ काँ आप दो सुट रावारी ठीजा पर बाल लागडोंगlar इस इसा नाए हॉम और यहां मंधी बाबा सो रहे है यह था मेरा हॉम व्लोग जो मैंने जैपूर से घर तक शूट किया और अब में सौंगी क्योंकि बहुत ज्यादा नींद आ रही है और कल उपर वाला फ्लोर पुरा दिखाऊंगी और क्या एक्टिविटीज में करती हूं यहां पे वो सब आपको दिखाऊंगी आई होप आप